हेलो फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में आप बिहार सचिवालय के लिए SK jha sir का प्रैक्टिस सेट नंबर सेकेंड आप क्लास देख रहे हो। आप लोगों में से जो भी लोग नए होंगे इस क्लास को आप पहली बार देख रहे होंगे, आप एक बार प्लेलिस्ट में आकर चेक करिएगा। आपके बिहार सचिवालय के लिए अभी तक में 150 प्लस प्रैक्टिस सेट दिया जा चुका है। साथ ही साथ पीडीएफ भी टेलीग्राम पे है। क्लास नंबर फर्स्ट आप देखिएगा, उसमें टेलीग्राम में कैसे जोड़ना है सारा कुछ बता दिया गया है। आइए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को देखिए, बताइए कि कौन सा आईसीएस अधिकारी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1885 के गठन में शामिल रहा था। यहाँ पे ऑप्शन डी क्या पूछा है, आईएएस अधिकारी ना, तो option number D A O Hume रहे थे। कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष पूछेगा तो बनर्जी साहब थे। कांग्रेस की स्थापना के समय वायसराय पूछता है तो लॉर्ड डफरिन रहे थे। और लाला लाजपत राय के द्वारा कहा गया था कि कांग्रेस जो है ना, कांग्रेस ये डफरिन की दिमाग का ही उपज था। 2020 के ओलंपिक खेल किस देश में आयोजित किए गए थे? Option A right answer Japan में। नंबर थर्ड है आंग सान सू की जो एल जो एनएलडी की यह नेत्री हैं, किस देश से संबंध रखती हैं? Option D right answer Myanmar. आपको अपने आसपास के देश के बारे में जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उसे भी ध्यान रखना है। समझेंगे कि म्यांमार में ना सैन्य शासक को कहा जाता है, क्या पूछेगा तो तत्मादाव कहा जाता है। और ये जो नाम है ना, आप शायद इसको इनको हल्के में ले रहे होगे, शायद हो सकता है। तो आंग सान सू की ना उन्नीस सौ इक्यानवे में ना नोबेल का शांति पुरस्कार दिया जा चुका है। आप सोच लीजिए कितना इंपॉर्टेंट पर्सन है। नंबर फोर है, हाल ही में दिए गए फिल्म फेयर अवार्ड 2022 में किसे बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला? तो option B right answer Ranveer Singh. Myanmar की नई राजधानी का नाम बताएं तो ऑप्शन नेपीदाव हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर। और म्यांमार की मुद्रा भी पूछा जा सकता है आपसे, तो क्या होता है यहाँ का मुद्रा। बताएं कि सहारा रेगिस्तान किस महाद्वीप में, तो ऑप्शन अफ्रीका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब हो जाएगा। सहारा रेगिस्तान अफ्रीका महाद्वीप के उत्तरी भाग में स्थित दुनिया का सबसे बड़ा मरुस्थल है। और अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी नदी पूछेगा तो नील नदी होती है। भारत में हरित क्रांति के जनक का नाम बताएं तो option C M S Swaminathan साहब रहे थे। एक दल लोकसभा में विपक्षी दल का दावा करता है, इसके पास न्यूनतम कितने सांसद लोकसभा में होने चाहिए होता है? तो ऑप्शन ए कम से कम 55 सांसद अगर रहता है तो वो लोकसभा में विपक्षी दल बन सकते हैं। तमस उपन्यास के लेखक बताएं, option A right answer Bhishma Sahni के द्वारा यह लिखा गया था।
डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? Option number B right answer football से संबंधित है। कौन सा? Durand cup. बताएं कि भारत और चीन के बीच पंचशील समझौता कब हस्ताक्षर किया गया था? ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। और भार-, भारत और जो ये चीन है इसके बीच अगर पूछेगा कि युद्ध हुआ था कब, तो उन्नीस सौ बासठ में हुआ था। और पंचशील समझौता का अगर मान लीजिए डेट ही आपसे पूछ लिया जाएगा ना कि एग्जैक्ट डेट बताएं जरा सा, तो उनतीस अप्रैल आपको यहाँ पे बताना होता है। ग्राम पंचायत का कोई सदस्य हस्तलिखित आवेदन मुखिया को समर्पित कर त्याग पत्र दे सकता है। आवेदन समर्पित करने के कितने दिनों के बाद त्याग पत्र प्रभावी माना जाएगा? ऑप्शन ए सात दिनों के बाद। वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में रणजी ट्रॉफी किस टीम ने जीती है? तो तेरह नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, तमिलनाडु ने रणजी ट्रॉफी जीता है। दो हज़ार उन्नीस बीस का पूछेगा तो रणजी ट्रॉफी का विजेता का नाम बताएं तो आपको यहाँ पे सौराष्ट्र बताना होता है। और रणजी ट्रॉफी क्रिकेट से संबंधित है, ध्यान रखेंगे। दो हज़ार चौदह के नोबेल शांति पुरस्कार के विजेता का नाम बताएं तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी, माला मलाला यूसुफजई और कैलाश सत्यार्थी को एक साथ मिला था। Option number C right answer हो जाएगा। भारत में स्वतंत्रता के बाद प्रथम आम चुनाव कम सम, कब संपन्न कराए गए थे? ऑप्शन सी राइट आंसर यहाँ पे आपको बताना है कि उन्नीस सौ इक्यावन बावन में हुआ था। इक्यावन तो है नहीं तो बावन टिक करना है। बिहू किस राज्य का त्योहार है? तो ऑप्शन ए बिहू असम का है। भारतीय आज़ादी के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री का नाम, तो option number C Clement Attlee right answer हो जाएगा। कह रहा है क्या कि नरेगा जो योजना है ना, इसका खर्च केंद्र और राज्य के बीच किस अनुपात में वहन किया जाता है? ऑप्शन ए नब्बे अनुपात दस में किया जाता है। बताएं कि हाल ही में किस भारतीय सुंदरी ने मिस, मिस डीवा यूनिवर्स दो हज़ार बाईस का खिताब जीत लिया है? भारतीय हैं तो ध्यान रखना ही है, तो option number D Divita Rai सही जवाब हो जाएगा। आरबीआई के वर्तमान गवर्नर का नाम बताएं। नंबर ट्वेंटी का option Shaktikanta Das right answer. निम्नलिखित पंचवर्षीय योजनाओं में से कौन सी योजना अनावृष्टि और दो युद्धों के कारण प्रभावित हो गई? ऑप्शन बी तीसरी पंचवर्षीय योजना राइट आंसर। तीसरी पंचवर्षीय योजना का टाइम पीरियड उन्नीस सौ इकसठ से छियासठ रहा था। भारत चीन युद्ध अभी आपको बताया गया था बासठ में हुआ था, फिर पाकिस्तान से भी पैंसठ में हो गया था। तो इसे आप कह सकते हैं कि तीसरी पंचवर्षीय योजना में क्या हुआ था, अनावृष्टि युद्ध के कारण मतलब बहुत ही ज़्यादा खराब रहा था। भारत के राष्ट्रीय महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष का नाम option D Jayanti Patnaik right answer. Bihar में किसान सभा की स्थापना किनके द्वारा की गई थी? ऑप्शन बी स्वामी सहजानंद सरस्वती के द्वारा।
प्रसिद्ध पेंटर राजा रवि वर्मा किस रियासत से जुड़े हुए थे? Option number B Travancore right answer. 1860 ईस्वी में प्रकाशित नील दर्पण नील की खेती करने वालों की दुर्दशा चित्रित करता है। नील दर्पण के रचनाकार का नाम बताएं। ऑप्शन नंबर सी दीनबंधु मित्र आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नंबर 26 है, बिहार में बहने वाली नदियों में किसका उद्गम अमरकंटक में होता है? ऑप्शन यहाँ पे आपका बी राइट आंसर हो जाएगा, सोन का। दी गई कमेटियों के संबंध में किसका संबंध पंचायती राज से है बताएं। बलवंत राय मेहता, अशोक मेहता समिति। चलिए यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर तो A right answer Balwant Rai Mehta समिति हो जाएगा सही जवाब। ठीक है, सहकारिया समिति आपसे पूछा जाता है, ध्यान रखेंगे। सहकारिया समिति 1983 में केंद्र राज्य के संबंध की समीक्षा के लिए बना था। शाह कमीशन 1977 में बना था। राष्ट्रीय आपात 1975-77 के कारण का पता करने के लिए इसे बनाया गया था। निम्नलिखित में से किसने नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? तो ऑप्शन बी आपका वेनसांग राइट आंसर। सामुदायिक विकास कार्यक्रम का सार ऑप्शन नंबर सी लोक भागीदारी रहा है। पूर्ण स्वराज का संकल्प कांग्रेस के द्वारा कब पारित किया गया था? ऑप्शन बी उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर आपका जगह था, राइट आंसर हो जाएगा। और पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में इसे पारित किया गया था। द्रोणाचार्य पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? ऑप्शन सी क्रीड़ा प्रशिक्षण, क्रीड़ा प्रशिक्षण मतलब खेल के क्षेत्र में। महात्मा गांधी और बाबा साहब अंबेडकर के बीच पूना संधि कब हुआ था? ऑप्शन बी राइट आंसर वर्ष 1932 में। ध्यान रखिएगा कि जो क्वेश्चन आप देख रहे हो ना, सेम यही पैटर्न आपके एग्जाम में रहने वाला है। कुछ कुछ क्वेश्चन आपको देखकर लग रहा होगा कि बहुत ही ज़्यादा ईजी है, बिल्कुल ऐसा ही रहेगा और इजी क्वेश्चन में ही काफ़ी लोग एग्जामिनेशन हॉल में फंसते हैं। राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त को मनाया जाता है। यह निम्न में से किससे संबंधित है? ऑप्शन ए ध्यानचंद्र से, मेजर ध्यानचंद। गिर का वन शेर के लिए प्रसिद्ध है, किस राज्य में? ऑप्शन सी गिर है गुजरात में। मैग्सेसे पुरस्कार रेमन मैग्सेसे के नाम पर दिया जाता है, वह किस देश के राष्ट्रपति थे? फिलीपींस के राष्ट्रपति थे। ऑप्शन सी राइट आंसर। कब से दिया जाता है? 1957 से दिया जाता है। और पहला रेमन मैग्सेसे पुरस्कार पूछेगा किसे मिला था, तो याद करिए आचार्य समझ गए होंगे आप, विनो विनोबा, यहाँ पे ब होगा, विनोबा भावे को सबसे पहले यह दिया गया था। बताएं कि चेरनोबिल परमाणु संयंत्र जो अब बंद है यह कहाँ पर है? ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। साइलेंट वैली या फिर मूक घाटी किस राज्य में अवस्थित है बताएं, तो ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा, केरल में है साइलेंट वैली या फिर मूक घाटी इसे कहा जाता है। राष्ट्रीय प्रतीकों के संबंध में नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है बताएं। तो कह रहा है कि भारत के राष्ट्रीय ध्वज की चौड़ाई और लंबाई का अनुपात दो अनुपात तीन होता है, चौड़ाई दो लंबाई तीन सही है। राष्ट्रीय झंडे में चौबीस तिल्लियाँ भी होती हैं, सही है। देखिए तो तीसरा क्या कह रहा है, राष्ट्र राष्ट्रीय प्रतीक लौरिया नंदनगढ़ के सिंह सिर से लिया गया, बिल्कुल गलत। राष्ट्रीय धुन बजाने का पूर्ण अधिकार अधिकारी जो अवधि है वो कह रहा है कि बावन सेकेंड होता है, हाँ सही है। देखिए राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन जो है पिंगली वेंकैया के द्वारा तैयार किया गया था। राष्ट्रीय वाक्य सत्यमेव जयते जो कि मुंडोपनिषद से लिया गया है, ठीक है। अगर कहेगा तो ध्यान रखिएगा 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज और 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रीय गान, जो आपका राष्ट्रीय गान और गीत हुआ, इनको अपनाया गया था, इसे आप ध्यान रखेंगे। और 26 जनवरी 1950 से संविधान को फाइनली लागू कर दिया गया था। जापान की मुद्रा का नाम बताएं क्या होगा? Option D right answer येन होता है। नंबर फोर्टी, यहाँ पे अगर आपको टाइम चाहिए क्लास को आप रोक लेंगे। कौन सा कथन यहाँ पे कह रहा है सही है ना, तो ऑप्शन सी देखिए, राज्य सूची के किसी विषय पर संसद कानून बना सकती है। अगर राज्यसभा दो तिहाई बहुमत से पारित करे कि राज्य सूची का संदर्भगत विषय राष्ट्रीय महत्व का हो गया हो, यह आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे आकाशवाणी के समाचार सेवा प्रभाग की नई महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? Option number D Vasudha Gupta right answer. Lok Sabha या विधानसभा के निर्वाचित में निर्वाचन में एक उम्मीदवार अपनी जमानत की राशि खो देगा अगर उसे कुल वैध मतों का वन बाय सिक्स से कम मत प्राप्त होता है तो। ट्रेन टू पाकिस्तान पुस्तक के लेखक ऑप्शन डी खुशवंत सिंह आपका राइट आंसर। बिहार पंचायती राज अधिनियम में ग्राम पंचायत की अवधि पाँच वर्षों की निर्धारित है, इसकी गणना ऑप्शन नंबर बी पंचायत निर्वाचन की अधिसूचना की तिथि से जारी करी जाती है। विंग्स ऑफ फायर के लेखक का नाम देखने के साथ आप समझ गए होंगे। आज का वैसे इस वाला प्रैक्टिस शीट में ना काफ़ी इजी इजी क्वेश्चन में दिया हुआ है। A P J Abdul Kalam right answer. इनमें से कौन सी नदी कच्छ के रण में समाहित होती है?
ऑप्शन बी लूनी आपका राइट आंसर। लूनी जो है ना कच्छ के रण में समाहित होती है। साबरमती पूछेगा ना तो भारत में, भारत का जो राजस्थान है यहीं से निकलती है। बेतवा नदी पूछता है तो बेतवा नदी के किनारे आपको ध्यान रखना है एक शहर बसा हुआ है, नाम है ओरछा। भारत एक खोज पुस्तक अहमदनगर किला जेल में कारावास के दौरान लिखी गई थी। भारत एक खोज के लेखक बताएं। ऑप्शन डी पंडित जवाहरलाल नेहरू ने लिखे थे। डॉक्टर नॉर्मन ई बोरलॉग किस देश से थे? ऑप्शन सी अमेरिका के थे। कौन सा देश sugar bowl of the world के रूप में जाना जाता है? ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा क्यूबा। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद छुआछूत उन्मूलन से संबंधित है? ऑप्शन सी अनुच्छेद सत्रह राइट आंसर हो जाएगा। चौदह में विधि के समक्ष समता का अधिकार दिया हुआ है। पंद्रह में धर्म, नस्ल, जाति, लिंग या फिर जन्म स्थान के आधार पर ना भेदभाव नहीं होगा। अठारह में पूछेगा तो उपाधियों का अंत से संबंधित है। अनुच्छेद उन्नीस के ए में प्रेस की स्वतंत्रता के बारे में दिया गया है। जल का घनत्व किस तापमान पर सर्वाधिक होता है? ऑप्शन डी राइट आंसर चार डिग्री पर। जल का आयतन चार डिग्री पर न्यूनतम होता है। न्यूनतम क्या होता है? आयतन कितना पर? चार डिग्री पर ध्यान रखेंगे। बताएं कि गोवा किस नदी पर अवस्थित है? तो गोवा हो जाएगा मांडोवी नदी, और मांडोवी नदी को गोवा की लाइफ लाइन के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन यहाँ पे बी राइट आंसर हो जाएगा। बताएं कि समदाब रेखा निम्नलिखित में से किसको प्रदर्शित करने का काम करती है? 44 का ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, समान वायुमंडलीय दबाव को। भारत की आज़ादी के समय भारत के वायसराय का नाम बताएं कौन रहे थे? नंबर 55 का ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा, लॉर्ड माउंटबेटन। ठीक है, चलिए अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर 57 पे देखते हैं। साइंस का क्वेश्चन है, कह रहे हैं निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्मॉल जी यानी कि गुरुत्वाकर्षण का मान कह रहा है सर्वाधिक होगा? ऑप्शन यहाँ पे आपको डी टिक करना होगा, अंटार्कटिक के कैंप में राइट आंसर हो जाएगा। ध्यान रखेंगे कि जी स्मॉल जी का मान ऊपर जाने पर घटता है, स्मॉल जी का मान ध्रुव पर सबसे ज़्यादा होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर 61 में, अच्छा 59 देखिए, कह रहे शरीर के किस अंग की खराबी से मधुमेह रोग का प्रकोप होता है? तो ऑप्शन नंबर आपका भी हो जाएगा पेनक्रियाज या फिर अग्नाशय, सही जवाब हो जाएगा। नंबर 61 है इबोला क्या है? देखने के साथ समझ गए होंगे ऑप्शन इबोला एक वायरस है। बताएं कि घोंघा घेंघा रोग जो है ना आयोडीन की कमी से होता है, यह आप जानते हो। यह निम्न में से किस क्षेत्र में व्याप्त हो सकता है? Option number B right answer पहाड़ी क्षेत्र में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर 65 में, विटामिन ए मुख्यतः कहाँ संग्रहित होता है? Option number B right answer वृक्क में। नंबर 70 में है, अच्छा 66 बचा हुआ है ना। बताइए कि मादा क्यूलेक्स मच्छर निम्नलिखित में से किस रोग की वाहक है? ऑप्शन बी आपका सही जवाब फाइलेरिया का। थायराइड ग्रंथि का स्थान बताएं। ऑप्शन बी हो जाएगा गला में होता है थायराइड। यह जो है ना ग्रंथि टी थ्री और टी फोर नामक हार्मोन से बनती है। नंबर 68 है, साधारण नमक का रासायनिक नाम निम्नलिखित में से क्या है? Option C sodium chloride right answer, यानी कि एन ए सी एल आपका हो जाएगा राइट आंसर। तारों का रंग किस पर डिपेंड करता है, निर्भर करता है? ऑप्शन ए उनके तापमान पर। चलिए बताइए कि आयोडीन टेस्ट का प्रयोग किसकी उपस्थिति जांचने के लिए होता है? ऑप्शन नंबर डी कार्बोहाइड्रेट बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम बताएं। Option number C calcium sulphate आपका हेमीहाइड्रेट आपका सही जवाब हो जाएगा। किसका पूछा है? प्लास्टर ऑफ पेरिस का ध्यान रखेंगे। जिप्सम का रासायनिक सूत्र पूछता है तो C A S O four two H two O आपका सही जवाब हो जाएगा। आ जाइए क्वेश्चन नंबर अब 96 पर। बताएं कि हरे रंग का पदार्थ जो पौधे में प्रकाश संश्लेषण करता है वह निम्नलिखित में से कौन सा है? ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा क्लोरोफिल, बिल्कुल सही जवाब। 98 नंबर देखिए, शुष्काक्षिकोप का मनुष्यों में प्रकोप किस विटामिन की कमी से होता है? Option number D right answer vitamin C की कमी से होता है। नंबर 100 है, प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण का परिणाम है। ऑप्शन ए बाल छन, यानी कि जिसे आप मरास्मस के नाम से जानते हो, ठीक है। तो फ्रेंड्स अभी आपने बिहार सचिवालय के लिए SK jha sir का प्रैक्टिस शीट नंबर सेकेंड देखा। आशा करता हूं कि आज का भी क्लास आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद रहा होगा। अगर कुछ कहना हो तो कमेंट करके आराम से बता सकते हैं। मिलते हैं बहुत ही जल्द प्रैक्टिस शीट नंबर थर्ड के साथ।